क्रिश्णवाणी दोस्तो महाभारत के युद्ध में जब अर्जुन आवेश में आकर भगवान श्री क्रिश्ण से कहते हैं हे कालेश्वर यदि ये सूरित थोड़ी देर ओर ठहर गया तो महादेव की सोगंद ये युद्ध में आज ही समाप्त कर दूँगा तब भगवान श्री क्रिश्ण अर्जुन से कहते हैं हे अर्जुन ये युद्ध मानव कल्यान के लिए हो रहा है और मानव समाज का कल्यान प्रकति के नियुमों में उलंगन नहीं बन सकता इसलिए सूर्य को अपने समय पर उदै होने दो और अपने समय पर ही अस्त होने दो हे पार्थ लगता है तुमने मेरी बातों पर ध्यान नहीं दिया तुम केवल अपने कर्तव्य धर्म का पालन करो युद्ध करना तो तुमारे वश में है लेकिन युद्ध का परिणाम तुमारे वश में नहीं इसलिए हे पार्थ तुम केवल युद्ध करो और युद्ध का परिणाम मुझपर छोड़ दो अर्थात भगवान श्री कृष्ण मनुष्यों को ये संदेश देते हैं कि मनुष्यों को संसार में धर्म का पालन करते हुए अपना कर्म युद्ध करना चाहिए अर्थात धर्म के अनुसार अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए और कोई भी कर्म करते समय परिणाम हर्थात फल की चिंदा ना करे क्योंकि मनुष्य के हाटों में सिर्फ कर्म हे उसका फल नहीं इसलिए भगवान शरी क्रिश्णों कहते हैं हे कल्यूक के मनुष्यों वेर्थ की चिंदा मत करो सिर्फ धर्म के अनुसार अपना कर्म युद्ध करो मैं तुमारे हर एक कर्म का फल अवश्य दूँगा बस एक बात हमेशा याद रखे जैसी करनी वेसी भणनी जैश्री कृष्ण